नमस्कार स्वागत है आपका आपके अपने यूटूब चैनल शुभिया अशुभ में दोस्तों लाश्ट वीडियो में बात की थी कि आपकी सरकारी नौकरी कब लगेगी वेन विल्यू गेट गॉर्मेंट जॉब वीडियो को बहुत अच्छा रेस्पॉंस मिला लगभग एक महीने में धाय लाग से जादा व्यू मिले है उसी वीडियो में लगातार ये सवाल पूछा गया कि क्या हमारी सरकारी नौकरी लगेगी या फिर हम बिजनिस करेंगे सरकारी नौकरी या बिजनिस ये योग केवल चार नंबर बनाते हैं नंबर वन एट नाइन और फाइव इस वीडियो में इन चार नंबरों को ढंक से डिसकस करेंगे इन नंबरों को कैसे निकालते हैं अगर ये number missing है तो क्या करना चाहिए और अगर इन में से कोई भी number आपकी date of birth में दो से जादा बार आ रहा है जैसे कि माली ये number one आपकी date of birth में तीन बार आ गया या तीन से जादा बार आ गया तो आपको क्या remedies करनी चाहिए वो सब इस वीडियो में cover किया हुआ है चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो दोस्तों जैसा मैंने आपको लाश वीडियो में भी बताया था कि सफलता पाने का सबसे अच्छा मंत्र कुछ लोग कहते हैं प्रोशो प्यारे कुछ लोग बोलते हैं कौनवल एक्सा पर मैं कहता हूँ कि सबसे अच्छा मंत्र जो आपको सफलता दिलाता है वो है राधे राधे अगर आप इस नाम को यूज करते हैं तो ध्यान लखिएगा इतना powerful नाम है इतना powerful मंत्र है कि आपकी success के chances बहुत बढ़ जाते हैं इससे पहले वीडियो शुरू करें प्लीज कमेंट में एक बार राधे राधे जरूर लिखें चलिए अब आते हैं वीडियो पर माल लीजिए जिस विक्ति का हम निकालना चाहते हैं कि इसके लिए सरकारी नौकरी ज़्यादा अच्छी है या फिर business ज़्यादा अच्छा है उसकी date of birth है 15th August 1982 15th August 1982 अब कुछ simple से step हैं जिन लोगों को नहीं आता उनके लिए फटाफट से कर देते हैं बहुत आसान सी calculation है साथ रहिए करते रहिए ताकि आपको समझने में आसानी रहे अगर आपको पता है तब भी साथ रहिए सबसे पहले हम निकालते हैं आपका जो भी आपकी date of birth में जितने भी नमबर आ रहे हैं उन सब नमबरों को note down कर देते हैं इस date of birth में देखिए कौन कौन से नमबर आ रहे हैं month में आ रहा है 8 और year आ रहा है 1982 और मैंने इन सब नंबरों को अपने फर्श टेप में लिख दिया और नीचे भी ले आया अब मैं क्या करूँगा इन नंबरों को आपकी परसनल लोशू गिड में भरूँगा जो हर विक्ति के लिए अलग-अलग होती है अब आप देखे सबसे पहला नंबर है वन और नंबर वन होता दिखाता है आपका करियर सूर्य का नंबर है तो लोशू गिड में ये जगह जो होती है जहाँ पर तीनों जगह पर मैंने सरकल मारावा है वो नंबर वन के लिए होती है same way अगला नंबर है नंबर 5 नंबर 5 दिखाता है energy को बुद्ध का नंबर है और बिलकुँ center में ये नंबर होता है बहुत जादा powerful नंबर माना जाता है इस नंबर को हम विस्तार से discuss भी करेंगे तो इन नंबरों को इसी हिसाफ से हम आपके लुशुगिड में भढ़ देते हैं सबसे पहले आता है नंबर वन देखे जहाँ पर करियर वाला पोशन है और सुर्य वाला पोशन है करियर है, सुर्य है वहीं पर मैंने नंबर वन को भरा है इसके बाद आया नंबर फाइव सेंटर में आ गया नंबर एट सेटन शनी का नंबर है नंबर आठ की जगे पर आ गया वन दो बार आ चुका है उसके बाद नाइन नाइन और टू ध्यान दखिएगा जब तक कोई भी नंबर आपकी डेटो बर्त में दो बार तक आता है जैसे इस जगे तक नंबर वन दो बार आया है नंबर नाइन दो बार आया है तब तक निमरोलोजी के हिसाब से ये चीज बहुत ज़्यादा शुब मानी जाती है पर अगर ये नंबर दो से ज़्यादा बार आजाए तीन बार आजाए चार बार आजाए पांच बार आजाए तो थोड़ी सी गलतियां थोड़ी सी गड़बड़े होनी शुरू होती है उनका क्या रेमिडीज है इसी वीडियो में आगे आपको बताऊंगा अब पहला श्टेप मैं सोचता हूँ कि आपको निकालना आगया होगा दूसरा श्टेप होता है आपका मूलांक या ड्राइवर नंबर निकालना मूलांक कैसे निकालते हैं आपको देखनी है कि आप किस तारीक को पैदा हुए अगर आप एक से लेके नौ तक किसी भी तारीक के बीच में पैदा हुए है तो आपका मूलांक सीधे-सीधे वही तारीक होगी नंबर 3 को पैदा हुए तो 3 8 को पैदा हुए तो 8 अगर double digit नंबर के दिन पैदा हुए जैसे ये विकति 15 को पैदा हुआ तो आपको क्या करना है दोनों डिजिट को add करतो और जो भी निकल के आएगा वो आपका मूलांक होगा जैसे इस case में हो गया है 6 ये तप्पक करना है जब तक आप single digit में ना आ जाओ जैसे 19 हो तो 1 प्लस 9 करेंगे इसको 2 आ गया 10 double digit number single digit में convert करना है आ गया 1 उमीद करता हूँ आपको मूलांक या driver number निकालना भी आ गया होगा third और final step बहुत आसान है वो क्या होता है आपका conductor number निकालना कैसे निकालेंगे आपकी date of birth में या first step में जितने भी number आए उन सब को add कर दीजिए और add करके single digit में ले आईए इस date of birth में जो number आये है वो आये 1581992 मैंने सब को add कर दिया add करके आया 35 35 को single digit में कैसे लाओंगा 3 plus 5 is equal to 8 और ये आपका आया conductor number और इस number को भी अब मैं क्या करूँगा आपकी grid में भर दूँगा यहाँ पर आपकी calculation part हो जाता है खतम अब आते हैं इस चीज़ पर की वो कौन से number है जो बताते हैं कि आपको सरकारी नौकरी करनी चाहिए या business करना चाहिए सरकारी नौकरी के हिसाब से जो सबसे important number माना जाता है वो माना जाता है number one number one किसका number है number one माना जाता है सोर्य देव का sun का number है और इसको water element भी माना जाता है number one किसका है sun का number है उसको water element माना जाता है आपके career और planning जो भी आप life में plan करते हैं या जहां पर भी आप अपने career में success को पाते हैं वो number decide करता है number one बहुत ही ज़्यादा powerful number है hard working लोगों के पास होता है जो आदमी अपने पे dependent है उनके पास होता है ध्यान देखिए का जो आदमी जो भी विक्ती 1900 से लेके मैं कहता हूँ 1999 तक पैदा हुआ इस year में पैदा हुआ उसको देखिए automatic number one मिला और आप मान के चलिएगा कि जब तक हम last century में चले तब तक लोगों को government job अच्छी मातरा में मिली क्योंकि sun काफी हद तक उनके favor में था कुछ लोगों के साथ दिक्कत हुई हो सकता है one का repetition आया या eight missing हो या nine missing हो या फिर जो मैंने वीडियो आपको शुरुआत में दिखा है था कि कौन से year में आपकी government job लगेगी इसका मैं जो link होगा वो description में डाल दूँगा या फिर end screen में भी डाल दूँगा कि आप कैसे calculate कर सकते हैं आसानी से तो इन लोगों को sun का बहुत ही अच्छा क्या मिला support मिला तो इन लोगों की government job के chances आप देखते हो कि last century में बहुत ही जादा अच्छे थे with time कम होते जा रहे हैं अब अगर यही number one आपकी date of birth से missing है तो दिक्कते क्या आएंगी सबसे पहले तो आती है आपकी जो will power है इच्छा शक्ती है वो बहुत ही जादा कम हो जाएगी बहुत कम will power होगी आपके अंदर जो courage होता है साहस होता है किसी भी interview को या exam को face करने का जो साहस होगा वो कम होता जाएगा कहीं न कहीं देखें तो self confidence आप lack करेंगे आपके जो expression की power है जो communication की power है आजकल हर exam में आप देखते होगे हर field में देखते होगे कि या तो return exam होता है या interview होता है आपका communication कमजोर है तो आप clear कर ही नहीं सकते तो number one जो है वो बहुत जरूरी है आपकी किस चीच के लिए government job के लिए अब अगर आपकी date of birth में number one missing है तो आपको क्या remedies करनी चाहिए जैसा मैंने आपको बोला number one मतलब water element अगर water element missing है तो घर की north direction में एक aquarium जिसमें आप मचली पालते हैं वो रखना चाहिए अगर आपके सामने कोई आदमी आ जाए जिसको पानी पीने की चाहो गला सोख्री हो थश्टी हो उसको क्रिप्या पानी पिलाएं घर के entrance पे आप एक छोटा सा fountain रख सकते हैं आजकल artificial fountain आते हैं सौ ड़्ट सो दो सो रुपे में मिल जाते हैं इसके अलावा सूरे देव को एक तांबे के लोटे में हलकी सी रोली मिलाके रोली किसे कहते हैं कुछ लोग मिरसे पूछते हैं जो हम सर पे टीका लगाते हैं लाल रंग का उसे रोली कहा जाता है जल अरपन किया कीजिए डेली सुबह और इतवार को अगर संबह हो संडे को अगर संबह हो तो औरंज कलर के कपड़े पहने इसके बाद अगर आपकी डेटा उबर्त में वन रिपीट हो रहा है तीन बार आ रहा है चार बार आ रहा है या इस से भी जादा बार आ रहा है तो ध्यान दखिएगा कि आपको communication की बहुत problem होने वाली है इच्छा शक्ती कमजोर रहेगी, self confidence weak रहेगा तो उपाये क्या करें संडे इतवार को आप गेहूं, गुड, लाल कपड़ा या फिर लाल दाल गेहूं, गुड, जैगरी जिसे कहते हैं लाल कपड़ा या लाल दाल ये दान कर सकते हैं इसके अलावा बहते वे पानी में आप तांबे का सिक्का किसी भी नदी के ऊपर से जाएं, जहां पर भी पानी बहतावा मिले वहाँ पर आप क्या करें, तांबे का सिक्का आप डाल दें ये भी क्या करेगा आपके sun को मजबूत करता है इसके अलावा red और white कपड़े कौन-कौन से red and white इसको especially Sunday के दिन न पहने इनको Sunday को पहनना avoid करें नहीं तो आपको दिक्कत हो सकती है ये था पहला number number one जो कहीं न कहीं आपके सरकारी, नौकरी और business के लिए बहुत ज़्यादा शुब माना जाता है इसके बाद अगला number आता है number eight number eight किसका है? Saturn का है, शनी का है हमारे शनी देव, कर्म, फल, दाता, न्याएके, देवता ये हमें क्या देते हैं? हमारी ambition को, हमारी मेर्तो कांशा को अच्छा करते हैं leadership quality देते हैं जिसके पास number eight होगा, बहुत ज़्यादा serious होगा जो करना है, उसके लिए बहुत ज़्यादा focus रहता है और हमेशा नए-नए challenges को लेने के लिए ready रहता है शनी को काफी हद तक आपके कर्मा जिसे हम कर्म कहते हैं, कर्मों से भी जोड़ा गया है कि जैसा करोगे, वैसा पाऊगे what goes around, comes around जो आप किसी और को दोगे, वही आपके पास lot कर आएगा ये number आपको देता है power, ताकत देता है, authority देता है और material success देता है, पैसा वैसा ऐसे लोगों के पास बहुत ज़्यादा आता है थोड़ी age के बाद आता है, पर आता जरूर है आप अगर date of birth में number 8 missing है, तो क्या करें सबसे पहले sunset के बाद, जब सूर्य डूब जाए संध्या के time, people के पेड़ के नीचे, अगर शनिवार को सरसो के तेल का दिया mustard oil, mustard oil का अगर आप दिया जलाएंगे, तो आपके लिए शुब होगा Saturday के दिन ही, अगर आप काली साबुत उड़त की डाल, एक आज रुपए का सिक्का डाल के किसी गरीब को दान देते हैं, तो अच्छा रहेगा अपने पाओं पर mustard oil की या फिर सरसो के तेल की मालिश आपको करनी चाहिए इसके अलावा आप किसी को भी अगर educate करते हैं, तो किसी को भी पढ़ाते हैं जो भी needy है, उसको knowledge देते हैं, तो भी माना जाता है कि शनिदे बहुत जादा खुश होते हैं और असान उपाय करने हैं, तो लड़के अपने right hand पे लड़किया अपने left hand पे एक लोहे की अंगूठी या चला पहन सकते हैं कौन सी उंगली में पहनना है, बीच वाली उंगली में, जो सबसे लंबी उंगली होती है उसमें लोहे का चला, लड़के right hand में और लड़किया left hand में पहन सकते हैं salty food, ठीके नमकीन खाना, जिसमें नमक मिलावा हो, अगर किसी भी नीडी, किसी भी जुरुत मन्द को देंगे, तो भी आपका शनी सुधरता है Saturday के दिन अगर संबाव हो तो fast, रख लो, आपके लिए शुब रहेगा हनवान चालसा का regular part करेंगे, तो भी शनी देव की कृपा आप पर बनी रहेगी अगर नमबर आठ रिपीट हो रहा है, तीन बार, चार बार, या उससे भी ज़्यादा बार, आपकी डेटो पर्त में, इस चार्ट में, इन सब नमबरों को निकालने के बाद तो आपको उपाय क्या करना है, सबसे पहली चीज की सेटरडे के दिन, आपको काला कपड़ा, ब्लैक प्लोट नहीं पहनने हैं, बिल्कुल मत पहनिएगा, आपके लिए मना है सेटरडे को सरसो का तेल, काला कपड़ा, साबोत उड़त, काले तिल और लोहे की कोई भी चीज, आप अगर किसी जरुरत मन्द को दान करेंगे, तो वो आपके लिए शुब रहेगा ये था वो दूसरा नमबर जो आपको सरकारी नौकरी या बिजनिस का योग बनाता है, ठीक है, तीसरा नमबर जो आता है, वो आता है, नमबर नाइन, मार्स का नमबर, ठीक है, मंगल का नमबर, नमबर नाइन क्या दिखाता है, आपका कहीना कहीन, नमबर नाइन आपको द देता है आपको डाउन टू अर्थ बनाके रखते हैं बिल्कुल जमी से जुड़े रहेंगे डिसिप्लेंट रहेंगे हाँ कहीं कहीं पर आप देखोगे कि अगर नंबर नाइन आ रहा है तो आप अग्रेसिव हो जाओगे थोड़ से जिद्दी सवह हो जाओगे और लोगों क के साथ बहुत ज़्यादा हार्शली बोलने लगते हैं मतलब कटू भाशा में बोलना नंबर नाइन वालों के साथ थोड़ी दिक्कत करता है अगर नंबर नाइन मिसिंग है तो ध्यान लगतना लाइफ में नेम एंड फेम ये दो चीज पाने में दिक्कत हो सकती है एक फैनेंशली नुकसान खाएंगे क्योंकि लापरवाही से काम करेंगे करें क्या उपाए क्या करें सबसे पहले साब्से आसा उपाए लाल धागा आपने दिक्खाऊगा जो हम लोक पहनते हैं अपने हाथ में पूंझा पार्ट के बाद लड़के अपने राइट हैंड में प लाल धागा पहन लीजिए और जिन लड़कियों की जिन बेहनों की शादी नहीं हो रखी है उनको ये लाल धागा पहनना है अपने राइट हैंड में जिस हैंड में लड़के पहनते हैं उसी हैंड में और क्या कर सकते हैं घर में एक फोटो लगा दीजिए कौन सी डिरेक्शन में लगा सकते हैं लाल डाल डान कीजिए लाल जैसे मसूर की डाल होती है ठीक है लाल मसूर की डाल होती है वो भी अगर आप मंगलवार को डान करेंगे तो आपके लिए शुब रहेगा और फाइनली अगर करना है तो हर्मान चलिसा का पाट कीजिए वो भी मंगल को बहुती ज्यादा शुब बनाता है अब अगर नमबर नाइन आपकी टेटो बर्ट में रिपीट हो रहा है बहुत लोग सवाल पूछते हैं बहुतों के में रिपीट होता है तीन बार चार बार कईयों के में पांच बार रिपीट होता है और दिक्कते आती रहती हैं समझने आता कि क्य करना चाहिए तो करना क्या है कि मंगलवार को आपको लाल चीज़ें दान देनी है जैसे लाल मसूर की दाल, गुड, लाल कपड़े, गेहूं दान करतो, तांबा दान करतो, ये सब क्या करेंगे आपको, आपके मार्स को मंगल को शुब बनाएंगे और खास सौर पर ध्यान लखेगा कि मंगलवार के दिन आपको लाल कपड़े नहीं पहनने हैं इसको नोट कर लीजिए कि मंगल को अगर आपकी देट आप बर्थ में नमबर नाइन रिपीट कर रहा है तो लाल कपड़ा कृप्या मत पहनिए अगर अब तक वीडियो के साथ बने वे हैं तो कमेंट में वही चीज़ जो मैं हमिशा आपसे मांगता हूँ राधे राधे जरूर लिखेगा आपके काम शुब होते जाएंगे अभी केवल एक ही नमबर बचा है पता है कि वीडियो थोड़ा सा लंबा हो गया है जल्दी खतम करने की कोशिश करते हैं अब आते हैं लाश नमबर पे जिसको खास दौर पर बिजनिस के लिए जो लोग बिजनिस करना चाहते हैं उनकी डेट ओ बर्थ में ये नमबर नमबर फाइव बुद्ध का नमबर जो एनरजी देता है वो होना ही होना चाहिए अगर नमबर फाइव आपकी डेट ओ बर्थ में नहीं है और आप बिजनिस के फिल्ड में बिना रेमिडीज के जाते हैं तो ध्यान लखेगा कही ना कहीं आप नुकसान खा सकते हैं नमबर फाइव माना जाता है मरकरी बुद्ध का जो आपको एनरजी देता है कहीं ना कहीं एक mental and emotional balance mental and emotional दोनों balance कौन बना के देता है बुद्ध आपको देता है आपके अंदर intelligence power increase करता है जोखिम लेने की शमता बिजनिस अगर कर रहे हैं तो जोखिम आपको लेना पड़ेगा उस शमता को थोड़ा सा बढ़ाता है आपके बिजनिस की success के लिए सबसे बड़ी चीज़ शायद होती है communication ठीक है आपके communication को improve करने वाला number है number 5 ठीक है इसके अलावा जिसके पास number 5 है और especially दो बार number 5 है बहुत ही शुब है वो क्या करेंगे किसी भी problem problem हरे की life में आएगी आप बिना problem के life को सोच भी नहीं सकते पर ये नए नए तरीके ढूंडेंगे कि problem को कैसे solve किया जाता है इसलिए number 5 businessmen के लिए बहुत ही अच्छा माना जाता है अगर number 5 missing है तो क्या होगा सबसे पहले तो आप अपनी life में गोल सेटी नहीं कर पाएंगे कि मुझे करना क्या है आपको एक constant motivation की ज़रुत रहेगी कोई ना कोई आपको प्रेड़ करता रहे memory power weak है बिल्कुल weak memory रहेगी ठीक है आपकी success rate बहुत ज़्यादा affected रहेगी क्योंकि जिन्दगी में बहुत ज़्यादा struggle आपको करने पढ़ेंगे और अगर आपको आज की date जो है आपने mobile बे भी देखाऊगा multitasking की है बहुत सारे काम एक साथ करने हैं business में बहुत सारे काम एक साथ करने हैं ग्राहकों से भी deal करना है और दूसरी side जो आपको supply करने है supply और demand के बीच में एक balance बना कर चलना है बहुत ज़्यादा multitasking ऐसे businessmen आपको करनी पड़ती है एक monotonous काम नहीं है एक तरीके का काम नहीं होता है तो multitasking में आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत आएगी तो अगर number five missing है तो करें क्या कोई तो remedies होंगी बिलकुल हैं बहुत सारी है सबसे पहले क्या करें कि एक तांबे का सिक्का अपने पर्स में हमेशा रख्या कीजिए कहीं पर भी मिल जागा किसी भी old coin shop में जाएंगे तो वहाँ आपको मिल जाएगा इसके बाद आपने को ग्रीन डाल होती है जैसे ग्रीन मूँ की साबुत मूँ की डाल है रात बर उसे पानी में भुगाए बिगाए और सुबह जो है पक्षियों को birds को खिला दें ये भी क्या करेगा आपके बुद्ध को अच्छा करेगा इसके बाद आप क्या कर सकते हैं कि अपने घर में या तो आप लगा दें money plant ठीक है या फिर तुलसी का plant एक लगाए और उसकी थोड़ी सी सेवा करें लगाने लगाने से काम नहीं चलता थोड़ा सा पानी वानी भी देना पड़ता है अगर नंगे पाओं हरी घास पर सुबह सुबह चलेंगे तो वो भी आपके नंबर फाइव बुद्ध को अच्छा करता है और इसके अलावा नंबर फाइव अगर आप देखें तो सेंटर का नंबर है बिलकुल सेंटर में है ग्रिड में ग्रहों का राजकुमार है बुद्ध तो आपको करना क्या है कि घर के सेंटर में बिलकुल बीच में सॉलिड रॉक जिसमें केवल पहाड़ी पहाड़ दिखें ऐसी फोटो लगाना और उस फोटो में ध्यान अकना कि ये चीज मुझे नहीं चाहिए गर के बीच में सॉलिड रॉक पहाड़ की फोटो लगाए है और ऐसी फोटो चूज करनी है जिसमें पानी ना हो फिर से बोलना हूँ जिसमें पानी ना हो तो आप देखेंगे कि आपका बिजनिस कितना अच्छा इंप्रोव करता है शायद किसी प्रोशो प्यारे या फिर कौनवल अक्सा की जरूत आपको ना पड़े जो हमारा सनातन धर्मा में कहता है उस हिसाब से आपको कह रहा हूँ किसी की भी इज़त को कम करना मेरा यहां पर अद्दिश्य नहीं है सब चीजیں अपने इसाब से सही है अगर ये नमबर आपकी देटो बर्त में रिपीट मार रहा है दो से जादा बार तीन बार आ गया चार बार आ गया जादा बार आ गया तो क्या करें सिंपल सी चीज बुद्धवार के दिन वेंश्टे को गाये को आप हरा चारा खिला दे या पत्तेदार हरी सबजी होती है वो खिला दें ठीक है मूंग की डाल घी हरा कपड़ा ये सब दान कर सकते हैं और कोशिश कीजिएगा कि वेंश्टे के दिन हरे कपड़े थोड़े से अवाइड करें ना पहने अगर नमबर पाँच रिपीट मार रहा है तो तो ये तीन नमबर one eight nine अगर आपकी डेट अवबर्त में है तो कही न कहीं आपकी सरकारी नौकरी का योग बन रहा है साहत में नमबर five आ गया तो business का योग बन गया और double five भी आ गया तो business का योग और भी जादा अच्छा हो गया ये चारो नमबर वन एट नाइन और फाइव ये चारो नमबर आ गए तो आप इन दोनों चीजों के लिए अच्छे हैं आप सरकारी नौकरी भी कर सकते हैं और बिजनिस भी कर सकते हैं यहां पर भी आपको ज़्यादा अफसर दिखें ज़्यादा अप उस तरफ जाईए आपको सकसेस मिलेगी उमीद करता हूँ कि आज के वीडियो से आपको काफी कुछ नया सीखने को मिला होगा अगर कुछ नया सीखने को मिला तो कमेंट में रादे रादे यह बहुत मैजिकल वर्ड है जरूर लिखें वीडियो को लाइक करें शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करें अगर अभी तक नहीं किया है और वीडियो आपको समझ में आया हो अच्छा लगा हो तो अगले वीडियो तक के लिए रादे रा